बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, assalamoalikum. मैं हूं shagufta फ़हीम और आप देख रहे हैं foodies by shagufta. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी kadhi की recipe. आज हम बनाएंगे खट्टी खट्टी और मज़ेदार सी kadhi घर में, और बहुत ही टेस्टी, बहुत ज़बरदस्त बन के ये रेडी होती है। तो वीडियो को आप पूरा देखिएगा ताकि कोई भी चीज़ आपसे मिस ना हो, और मैं आपको एक एक चीज़ आपके साथ शेयर करूंगी कि किस तरह से ज़बरदस्त और बेहतरीन सी kadhi हम घर में तैयार कर सकते हैं। एक डिफरेंट स्टाइल से मैं आपको kadhi बनाना बताऊंगी। तो चलें आए kadhi बनाना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे देखें, सबसे पहले मैंने आधा किलो दही लिया है। ये देखें, ये आधा किलो दही है। इसको हमने एक बाउल में देखें इसमें डाल लिया है। अब यहाँ पे मेरे पास देखें ये बेसन है, तो मैं इसमें फोर टेबल स्पून बेसन ऐड करूँगी। मैंने यहाँ पे भर भर के फोर टेबल स्पून लिए हैं। तो यहाँ पे देखें ये हम इसमें ऐड कर देंगे, और बाकी का ये देखें डेढ़ पाव मेरे पास बेसन था जो बाकी हम बचा लेंगे पकौड़ों के लिए। तो अब हैंड मिक्स की मदद से देखें दही को और बेसन को हम खूब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हमने इसको इतना अच्छी तरह से मिक्स करना है कि इसमें एक भी लम्स, एक भी गुठली ना रहे, इतना अच्छी हमने इसकी मिक्सिंग करनी है। तो ये देखें यहाँ पे ये बहुत अच्छे से हमारा दही और बेसन मिक्स हो चुका है, इसमें एक भी देखें लम्स नहीं है। तो इस टाइम पे हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं दो गिलास पानी ऐड करूँगी इसमें, और पानी ऐड करके हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि दही, बेसन और पानी खूब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो दो गिलास यहाँ पे मैंने पानी ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ पे देखें पैन को मैंने चूल्हे पे रखा है, इसमें टू टेबल स्पून ऑयल लिया है मैंने, वेजिटेबल ऑयल। ऑयल गर्म हो गया तो इसमें देखें ये कड़ी पत्ता है मेरे पास, ये दस से बारह थे, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। आपको अगर फ्रेश मिल जाए तो फिर क्या ही बात है, आप वो ऐड कर दीजिएगा। वन टीस्पून भर के लहसुन अदरक का पेस्ट इसमें ऐड करा है, और अब इसको हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे ताकि लहसुन अदरक का कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब स्पाइसेस ऐड करेंगे तो वन टेबल स्पून है red chilli powder, half table spoon भर के लिया है हल्दी पाउडर, वन टे वन टेबल स्पून है धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून यहाँ पे मैंने नमक लिया है, हाफ टेबल स्पून कुटा हुआ और भुना हुआ साबुत धनिया, और हाफ टेबल स्पून से थोड़ा कम यहाँ पे कुटा हुआ और भुना हुआ साबुत ज़ीरा इसमें ऐड करेंगे। अब ज़रा सा पानी मैं इसमें डालूंगी क्योंकि पानी ऐड करने से ये होता है हमारा मसाला जो है वो जलता नहीं है और बहुत अच्छी तरह से भुन जाता है। तो आप जब भी मसाला भूनें इस तरह से तो उसमें ज़रा सा बिल्कुल टू टेबल स्पून पानी ऐड कर दें, उससे हमारा बहुत अच्छा, ये देखें कितना ज़बरदस्त सा हमारा मसाला यहाँ पे भुन गया है। तकरीबन मैंने इसे चार मिनट तक भूना है। तो अब जो हमने दही और बेसन का मिक्सचर बना के रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे, और मिक्सचर ऐड करने के बाद हमने इसमें चम्मच चलाते जाना है, हाथ बिल्कुल भी नहीं रोकना। इस तरह से स्लो स्लो हम इसमें चम्मच चलाते जाएंगे और आहिस्ता आहिस्ता देखें मसाला और इसका सबका कलर निकल आएगा। तो यहाँ पे देखें कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें उबाल आने का वेट करेंगे। जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता जब तक हम इसमें चम्मच चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे देखें हमारी कढ़ी में उबाल आ चुका है। अच्छे से यहाँ पे देखें कढ़ी में उबाल आ गया है। तो बस इस टाइम पे मैं इसे कवर कर दूंगी और तकरीबन हम इसे एक घंटे तक पकाएंगे। बिल्कुल कवर नहीं करना, नहीं तो कढ़ी जो है वो बाहर आ जाएगी। तो हमने इतना खुला रखना है। तो यहाँ पे देखें कढ़ी को पकते हुए एक घंटा हो चुका है और ये देखें आप यहाँ पे इसे इसका कलर भी चेंज हो गया है और देखें ये पक पक के कितनी थोड़ी सी रह गई है। बहुत अच्छे से हमारी कढ़ी यहाँ पे पक गई है। मैं आंच बिल्कुल स्लो कर दूंगी और अभी इसे और पकने दूंगी। तो अब हम पकौड़ों का बैटर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखें मैंने ये प्याज ली है, ये एक अदद प्याज थी जिसको इस तरह से मैंने लंबाई में बिल्कुल काट लिया था बारीक बारीक। ये इसमें ऐड करेंगे। आलू है मेरे पास, देखें इन्हें भी मैंने इस तरह से देखें लंबाई में स्ट्रिप की शेप में बिल्कुल इस तरह से काट लिया था। एक अदद आलू था मेरे पास बड़े साइज़ का, तो ये भी हम इसमें प्याज के साथ ऐड कर देंगे। अब हरा धनिया है, देखें ये फ्रेश हरा धनिया है बिल्कुल, ये मैंने थ्री टेबल स्पून लिया है, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। धनिया ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे हमारे पकोड़े बहुत ज़बरदस्त बहुत अच्छी खुशबू आती है। तो half tablespoon red chilli powder, half tablespoon से कम हल्दी है, नमक यहाँ पे हाफ टेबल स्पून लिया है, कुटा कुटी हुई लाल मिर्च है हाफ टेबल स्पून, और ये देखें साबुत ज़ीरा यहाँ पे मैंने हाफ टेबल स्पून से थोड़ा कम लिया है, कुटा हुआ और भुना हुआ धनिया है हाफ टेबल स्पून, गरम मसाला यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऐड करा है इसमें। और ये देखें ये है खाने वाला सोडा, ये हम दो चुटकी के करीब इसमें ऐड करेंगे, बस इतना ही हम ये डालेंगे। अब ये देखें ये मेरे पास चावल का आटा है, ये डेढ़ टेबल स्पून हम इसमें ऐड करेंगे। और मैदा, तो मैदा भी यहाँ पे हम डेढ़ टेबल स्पून ही लेंगे, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और अब जो ये बेसन हमारे पास था ये हम देखें तकरीबन हमने समझो आधा पाव के करीब कढ़ी में डाला था। अब एक पाव जो बेसन बचा था वो हम इसमें सारा ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पे तकरीबन डेढ़ पाव बेसन लिया था। तो अब ये हम इसमें देखें इस तरह से सारा मैंने बेसन ऐड कर दिया है। और बेसन ऐड करने के बाद देखें हम इसको इस तरह से हाथों की मदद से देखें इस तरह से इसको सब्ज़ी को और बेसन को सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे, सारा पानी हमने एक साथ नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है। और इस तरह से गाढ़ा सा इसका बैटर ये देखें बना लेना है। ये देखें बैटर तैयार हो चुका है। तो हम इसे दस मिनट के लिए छोड़ेंगे और दस मिनट बाद हम इसे फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पे देखें मैंने ऑयल को गरम कर लिया है। अब हम इसमें एक एक करके अपने जो हमने पकौड़ों का बैटर तैयार किया था वो इसमें ऐड करेंगे। पकौड़ों की मैंने आपको बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी आपके साथ ये शेयर की है। इंशाअल्लाह इससे आपके पकौड़े देखें बहुत ही ज़बरदस्त बन के रेडी होंगे। तो यहाँ पे मैंने सारे पकौड़े ऐड कर दिए हैं। तीन मिनट तक हमने इसको बिल्कुल नहीं छूना। तीन मिनट बाद हम इसकी साइड चेंज करेंगे इस तरह से। तो बस यहाँ पे तकरीबन हमारे पकोड़े रेडी हो गए हैं। मैंने इसे टोटल यहाँ पे मैंने इसे आठ मिनट कुक किया है। तो तो अब यहाँ पे हम पकौड़ों को बाहर निकाल लेंगे सबको। ज़बरदस्त से देखें हमारे क्रिस्पी से, बिल्कुल क्रिस्पी क्रंची से पकोड़े यहाँ पे देखें तैयार हो चुके हैं। वैसे भी अगर आप इसे बना के खाएं तो वैसे भी बड़े मज़े के ये लगेंगे। तो बस सारे पकोड़े यहाँ पे देखें मैंने रेडी कर लिए हैं। अब हम अपनी कढ़ी को चेक करेंगे। तो कढ़ी देखें हमारी यहाँ पे पकते हुए तकरीबन इसे एक घंटा बीस मिनट हो चुके हैं और बिल्कुल मैंने मद्दी आंच कर दी थी, स्लो आंच। तो अब हम इसमें पकोड़े ऐड कर देंगे अपने जो हमने तैयार करके रखे थे। पकोड़े ऐड करने के बाद देखें इस तरह से इसके ऊपर हम बेसन पूरा इसके ऊपर लगा देंगे इस तरह से और पकोड़े पूरे इसमें डिप कर देंगे। अब हम इसका तड़का तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखें पैन को मैं मैंने घी ले लिया है वन बड़ा वाला चम्मच भर के। वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा लिया है और वन टीस्पून ही मैंने यहाँ पे मेथी दाना लिया है। इन दोनों को हम अच्छी तरह से फ्राई करेंगे और उसके बाद देखें ये तीन अदद मेरे पास रेड वाली मिर्चें हैं, लाल मिर्चें, तो ये हम इसमें ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। कड़ी पत्ता है मेरे पास, ये इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको ताज़ा मिल जाए तो फिर क्या ही बात है। तड़का हमारा रेडी है। तो बस अब हम इसे कढ़ी के ऊपर लगाएंगे। तो ज़बरदस्ती यहाँ पे देखें हमारी कढ़ी तैयार हो चुकी है। इतनी बेहतरीन यहाँ पे खुशबू आ रही है। ज़बरदस्ती लाजवाब कढ़ी हमारी बन के रेडी है। बहुत ही सिंपल और easy recipe मैंने, लेकिन न्यू स्टाइल की recipe मैंने आपके साथ शेयर की है। तो आप भी इस स्टाइल से कढ़ी बनाइएगा और आपके घर वालों को बहुत ज़्यादा ये पसंद आएगी। भून के, मसाला भून के जब आप कढ़ी बनाते हैं ना तो उसका फिर टेस्ट इतना ज़बरदस्त और इतना अच्छा टेस्ट उसका निकल कर आता है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। वीडियो अगर आज की पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।